जी नमस्ते, वंदे मातरम। आज दिन है 27 अक्टूबर 2022 वीरवार, और व्याख्यान नंबर 121 नंबर और ayurveda विषय पर आलोचना सत्र जो है उसमें स्वागत है आप सबका। इस ऑडियो को शेयर करें, कराएं और सुने भी और सुनाएं भी, और बेल आइकन जो है वो प्रेस करें ताकि आपको ऐसी ऑडियोज मिलती रहें। प्लेलिस्ट जाकर चेक करें ayurveda विषय पर आलोचना सत्र की, तो जुड़े रहें और जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और विषय को आगे बढ़ाएंगे दीपक भाई। वंदे मातरम। जी दीपक भाई, आप म्यूट पर हैं।
हाँ जी, हाँ जी, आ, बहुत बहुत धन्यवाद। आ, आज के सत्र में वैद्य जी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं, गत्य जैसा कि विषय चल रहे हैं रोगानुसार आयुर्वेदिक औषधि व उपचार, वही श्रृंखला अभी आ, फिर से चलेंगे, वही श्रृंखला भी जारी है। तो आज रोगानुसार पर जो आयुर्वेदिक औषधि की जो व्याख्यान वैद्य जी के चल रहे हैं, उसी का अगला भाग है, पांचवा भाग, और व्याख्यान नंबर 121 आज होगा। तो इसी सत्र में आप सभी श्रोतागण का बहुत बहुत स्वागत है और SWASTH SAMRIDDH PARIVAR की ओर से मैं वैद्य जी का बहुत बहुत हृदय से स्वागत करता हूँ। तो समय को विलंब न करते हुए वैद्य जी से निवेदन करूंगा कि आज का व्याख्यान आरंभ करें और अपना विचार रखें। नमस्ते।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। और ayurveda के जनक के भगवान श्री चरणों के धन्वंतरी जी के श्री चरणों में नमन करते हुए आज के आलोचना सत्र को आगे बढ़ाते हैं, अपने श्री गुरु जी को स्मरण करते हुए। तो सबसे पहले एक सूत्र लेते हैं। तो आज का जो सूत्र है वो सुश्रुत संहिता से हमने लिया है। सुश्रुत संहिता में ऐसा सुश्रुत जी बताते हैं कि सनातनत्वात् वेदानाम अक्षरत्व तत् अथे तथैव च चिकित्सा पुण्यतमं न किंचिदपि शुश्रुमः। इसका अर्थ यह है कि जो ayurveda है वो ayurveda कितने वर्षों से है, कितने करोड़ों वर्षों से है, इसका आकलन मैं क्या कोई भी नहीं कर सकता। ऐसा स्वयं सुश्रुत जी बताते हैं, मैं नहीं बता रहा हूँ। वैसा उन्होंने कहा है कि जो ayurveda है वो सनातन है। सनातन यानी कि जिसका पता ही नहीं चल सकता कि ये कितने वर्षों से है। इसका अर्थ ये है कि मतलब मैंने जब हमने मतलब पहला ayurveda के विषय में पहला जो एपिसोड था, प्रथम सूत्र, प्रथम सत्र में मतलब इसके विषय में हमारे चर्चा हुई थी कि सृष्टि का जितने वर्षों से मतलब है ये सृष्टि, तो ayurveda भी उतने वर्षों से है। तो सृष्टि का आकलन जिसको मतलब किसी को पता नहीं, तो ayurveda का आकलन भी करना असंभव सा है। तो इसी बात को जो है सुश्रुत जी ही बताते हैं। तो ऐसा कहते हैं कि सनातन त्वात् मतलब सनातन यानी कि जैसे हमारा सनातन धर्म है या सृष्टि है, तो ऐसे ही ayurveda है। फिर ऐसा बोलते हैं कि वेदानाम अक्षरम त्वात् तथैव च।
जैसे मतलब वेद को अभी कितने वर्ष हुए कोई कौन बता सकता है? कोई नहीं बता सकता कि वेद इतने वर्षों से है, क्योंकि जब से सृष्टि है, क्योंकि वेद में सृष्टि के विषय लिखा है, तो वेद को पढ़कर ही ब्रह्मा जी ने मतलब सृष्टि की रचना की है, सबको पता है। इसीलिए वेद के, वेद को कि मतलब कितने वर्ष हुए जैसे पता नहीं है, ठीक उसी तरह ayurveda के विषय में भी बता पाना संदेह कारक है, यानी कि संशय कारक है, ऐसा बताते हैं। इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ये अनादि है, ये सनातन है और ये अविनाशी है, इसीलिए ये जो चिकित्सा है ये सबसे श्रेष्ठ पुण्यतम है और इसके लिए न किंचित अपि शुश्रूमः, मतलब इससे अधिक पुण्यप्रद और इससे कोई श्रेष्ठ कर्म मेरे ना जानने में आया, ना मैं सुनने में आया, न मेरे अनुभव में आया। ऐसा सुश्रुत जी बताते हैं। बताते हैं कि मेरे जानने में, मेरे सुनने में, मेरे अनुभव में चिकित्सा से बढ़कर दूसरा कोई श्रेष्ठ कर्म है इस संसार में, मेरे जानने में, मेरे सुनने में, मेरे समझने में, मेरे अनुभव में नहीं आया है। तो हम तो छोटे छोटे मतलब आ, मतलब क्या साधारण मनुष्य है, तो हमें क्या जानने में आएगा कि इससे कोई श्रेष्ठ कर्म है क्या? तो हमें मतलब सुनने में, हमारे समझने में, हमारे अनुभव में क्या आ सकता है? तो इसीलिए यही बात सबसे श्रेष्ठ है कि सत्य है और निराट सत्य है कि भले कोई माने या ना माने, भले वो उल्लूपति वाले कुछ भी बोले, परंतु निराट सत्य यही है कि इससे और अधिक मतलब श्रेष्ठ कर्म कोई नहीं है और इससे अविनाशी और जो सनातन है, अनादि है और कोई नहीं है। ये आपका मतलब समझ लेना चाहिए। तो आज का जो सूत्र है वो हमारा ayurveda को मतलब उपस्थापना या तो प्रतिष्ठा करने की विषय में मतलब था। तो आज का हमारा जो सत्र है रोगानुसार आयुर्वेदिक उपचार या तो रोगानुसार आयुर्वेदिक औषधि, वो तो आज हमारा पंचम भाग यानी कि पंचम सर्ग अनुष्ठित होने जा रहा है। आशा करता हूँ आप लोगों को अच्छा लगता होगा और आप चाहे तो इसको आगे हम बढ़ा सकते हैं स्वदेशी केंद्र के माध्यम से, तो जो भी है। तो हमारा कल जो है उन्माद रोग और मतलब सिर रोग के मस्तिष्क रोग तक हमारा कल आलोचना हुआ था। तो आगे जो है हमारा वात रोग, आम वात रोग और अन्य अन्य वात रोगों के विषय में मतलब आज हम आरंभ करेंगे। तो सबसे पहले वात रोगों से आरंभ करते हैं। तो वात रोगों में क्या करना चाहिए? तो आपके पास कोई भी वात रोग आए, कैसा भी वात रोगी, मतलब जो अस्सी प्रकार के वात रोगी है, तो अस्सी प्रकार के वात रोग है तो अस्सी प्रकार के वात रोगी आएंगे। तो कोई भी वात रोगी आए या तो कोई भी वात रोग हुआ हो, सबसे पहले ये करना है उनको एरंड का तेल पिलाना है। ये सबसे पहले ध्यान में रखना है। कोई भी वात रोग आए, वो घुटने में दर्द हो या तो कमर में दर्द हो, सिर में दर्द हो, मतलब कुछ भी हो, कोई भी जैसे मतलब कोई लकवा पैरालिसिस का भी मतलब कोई रोगी आए तो सबसे पहले उनको एरंड तेल पिलाना आप स्टार्ट कर दो, आरंभ कर दीजिए। तो एरंड तेल पिलाना है और किसमें पिलाना है, गुनगुना पानी में मिला करके पीना है, ये ध्यान में रखना है। और एक काम करना है कि उनको स्वेदन कर्म करना है। स्वेदन कर्म यानी करने के आजकल तो मिल जाता है स्टीम, स्टीम बात करके मतलब एक आती है बॉक्स, बॉक्स में, लगभग मतलब चेन्नई में मिलता है, कोलकाता में मिलता है, दिल्ली में, मुंबई में, हर जगह लगभग मतलब मिल ही जाती है। रायपुर में भी मिलती है, छत्तीसगढ़ में।
तो आपके आसपास जो भी मतलब निकट पड़ता हो उसके आधार पर आप उसको मंगा सकते हैं। ऑनलाइन में भी मतलब आता है, एक बॉक्स जैसा आता है, एक बैग में थैली में वो रह जाता है, तो उसको निकालने मतलब उसके अंदर, परंतु ये ध्यान में रखना है, यदि जो स्वेदन कर्म करना हो, ऐसा मतलब कहा जाता है ayurveda में, चरक संहिता में और इसमें अष्टांग हृदय में वाग्भट जी बोलते हैं, सुश्रुत जी बोलते हैं, धन्वंतरी जी बोलते हैं, सभी ने एक ही स्वर में कहा है कि जब मतलब आप किसी को स्वेदन कर्म करेंगे तो वो यदि निर्वस्त्र होकर के करते हैं तो उसमें शत प्रतिशत आपको परिणाम मिलता है, अन्यथा वो वस्त्र पहने हुए उसमें पचास प्रतिशत लाभ मिलता है। तो इसके हिसाब से आप अपने अनुसार उसको कर सकते हैं। मैंने केवल उसका सूत्र बता दिया है, आपको कैसे करना है, क्या करना है, और आप अपने हिसाब से, अपने समय के समय के अनुसार, स्थिति के अनुसार, काल के अनुसार और स्थान के अनुसार, पात्रता के अनुसार आप उसकी व्यवस्था करना है। तो ये सबसे पहला मतलब आपको ये करना है। और क्या करना है, उनको गर्म पानी में घी डाल करके आपको अधिक से अधिक उनको पीने के लिए देना है, क्योंकि घी जब पीते हैं ना तो ठंडा पानी से पीना नहीं चाहिए, और यदि घी का सेवन करते तो ठंडा पानी भी नहीं पीना चाहिए, ये मतलब उसका नियम है। इसके लिए घी उनको अधिक से अधिक मात्रा में उनको पीने के लिए मतलब मतलब ध्यान दीजिएगा। और साथ में जो जो मतलब वातघ्न जो औषधियां होती है, मतलब जो जो वात रोगों में जो औषधियां मतलब बताई गई है चरक संहिता में, सुश्रुत संहिता में, अन्य अन्य ग्रंथों में, वो तो मैं आगे भी बताऊंगा। ये केवल मतलब मैं आपको घरेलू उपचार या तो जड़ी बूटियों से क्या क्या चिकित्सा करना है मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी औषधियां भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, आगे भी बताऊंगा। तो इतना करना है और स्वेदन कर्म तो आपको करना ही करना है। फिर आगे आते हैं और क्या कर सकते हैं, तो एक वनस्पति होती है, वनस्पति होती है जिसका नाम है मेवड़ी। मेवड़ी करके आप गूगल में सर्च करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। ये भाव प्रकाश जो निघंटु है उसमें बताया गया है। बाकी मैंने देखा तो द्रव्य गुण विज्ञान जो ग्रंथ है पांच खंड में मतलब पांच भाग में आता है, उसमें बताया गया है चौथे भाग में, अन्यथा आपको मतलब कहीं देखने को नहीं मिलता मेवड़ी मतलब इसके विषय में। तो जो मेवड़ी के नाम का जो वनस्पति है उसका पत्ता ला करके उसका रस निकालिए कूट करके, आपका मतलब कोई भी बात रोग हो, अस्सी प्रकार के वात रोगों में कोई भी मतलब वात रोग हो तो आपको जो है वो आपको आराम दिलाता है। मतलब दर्द हो रहा है तो दर्द से राहत दिलाता है। यदि आपका मतलब लकवा मार गया हो तो लकवा में भी वो थोड़ा सहायक सिद्ध होता है। मतलब कैसा भी वात रोग हो तो उसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। इसीलिए आप उसको मेवड़ी का पत्ते का रस आपको मतलब देना चाहिए शहद के साथ में। यदि शहद के साथ में यदि नहीं दे सकते तो पान के पत्ते के रस के साथ में आपको देना है, ये ध्यान में रखना है। ठीक उसी तरह आगे मतलब क्या है कि जिनको मतलब पैसा मतलब रुक जाता है, पेशाब रुक जाता है, या तो फिर मतलब किडनी के स्टोन हो गया, अश्मरी रोग हो गया, या तो फिर और क्या है, प्रोस्टेट ग्लैंड बढ़ गया आपका, फिर और क्या है मतलब पेशाब पेशाब में जलन होता है, पेशाब रुक रुक करके आना, ये सब जो मतलब होती है तो उसमें क्या करना है, जो तंडुलोदक मैंने कल बताया था, तंडुलोदक कैसे मतलब प्रयोग करना है, कैसे उसका निर्माण करना है, निर्माण करने की विधि मैंने उसमें कल बताया था कल के सत्र में। तो कल का सत्र आप सुन लीजिएगा दोबारा। तो आपको मतलब तंडुलोदक उसको हर एक घंटे में, हर एक घंटे में उनको थोड़ी थोड़ी मात्रा में, एक एक कप की मात्रा में आपको उसको पिलाना है। तो देखेंगे तो उसमें भी मतलब फायदा मिलता है। नहीं तो फिर जो गोखरू जो बीज होता है, गोखरू नाम का जो वनस्पति है उसका बीज होता है, उसमें बड़ी गोखरू भी आती है, छोटी गोखरू भी आती है। आपको जो भी आपके आसपास उपलब्ध हो वो लीजिएगा, दोनों ही मतलब सरखे काम करती है, कोई दिक्कत नहीं है। तो गोखरू का बीज का लेकर के काढ़ा बनाइए तो उसमें भी मतलब फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह केवल दूध ही यदि पीने के लिए देते हैं रात को सोने से पहले दूध में घी डाल करके, तो भी उसमें हमें फायदा मिलता ही मिलता है। और उसे क्या करना है, सुबह से लेकर शाम तक, जितना मतलब सूर्योदय से लेकर सूर्य अस्त तक आपको दिन भर में केवल शीतल जल पीना है, गर्म पानी बिल्कुल नहीं पीना है, ये ध्यान में रखना है। क्योंकि जब मतलब किडनी का जब मतलब कोई दिक्कत होती है तो गर्म पानी पीने से वो किडनी को और खराब करती है, इसलिए आपको वहां पे क्या करना है, ठंडा पानी पीना है, शीतल जल। ठंडा पानी का अर्थ ये नहीं कि हमने फ्रिज का पानी पी लिया, कूलर का पानी पी लिया, वो जो कोल्ड वाटर है वो नहीं पीना है। कि शीतल जल, ठंडा पानी यानी कि केवल मिट्टी के बर्तन का जो पानी है, मिट्टी के मटके का पानी, शीतल जल का अर्थ केवल मिट्टी के बर्तन को ही समझा जाता है, कहा जाता है। तो मिट्टी के बर्तन यानी कि शीतल जल आपको मतलब पीना है, ये ध्यान में रखना है। और वो भी सूर्योदय से सूर्यास्त तक, तो वो बहुत अच्छा उसमें फायदा मिलता है। ठीक उसमें और क्या कर सकते हैं, तो ये जो मतलब जो ढाक का फूल होता है, जिसको पलाश का फूल, टेसू का फूल, ढाक, ढाक, टेसू, पलाश, ऐसा उसका मतलब नाम है बहुत सारा। तो पलाश का जो फूल होता है, पलाश का फूल अभी मतलब अभी जो सर्दी का मौसम आएगा तो अभी धीरे धीरे मतलब पौष के महीने से आपको पलाश का फूल आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा, धीरे धीरे कहीं कहीं ना कहीं आपको मिलेगा। पौष, माघ, फाल्गुन, ऐसा तीन महीने तक आपको पलाश का फूल मिलेगा। तो आप चाहे तो पलाश का फूल का गुलकंद बनाकर भी रख सकते हैं, वो सालों साल रहेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। नहीं तो फिर ताजा यदि पलाश का फूल होगा ना तो आप उसका मतलब लाइए। यदि पलाश का फूल नहीं मिला तो पलाश का छाल, पलाश का मूल, पलाश का बीज, वो सब भी उसका प्रयोग कर सकते हैं, तो उसमें भी बहुत अच्छा फायदा मिलता है। यदि पलाश का फूल यदि आपको मतलब नहीं मिला तो चला गया, तो उसमें आपको क्या करना चाहिए, तो ये जो धनिया होता है, धनिया जो बीज, उसका मतलब प्रयोग करना चाहिए आपको। तो धनिया का बीज का जब हम मतलब प्रयोग करते हैं तो उसमें बहुत अच्छा हमें फायदा मिलता है, ये ध्यान में रखना है। ठीक उसी तरह और क्या करना चाहिए, धनिया का जो बीज का हम मतलब हेम, धनिया का हिम बना करके सेवन करते हैं तो भी फायदा मिलता है, और नहीं तो फिर धनिया का यदि काढ़ा बना करके पीते हैं तो भी हमें मतलब उसमें मिश्री मिला करके पीते हैं तो हमें बहुत अच्छा उसमें हमें फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह जिनको बार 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 दिन भर में, दिन में रात में बार बार जिनको पेशाब होता है तो उसको बहुमूत्रता कहा जाता है, बहुमूत्रता, बहुमूत्र ऐसा नाम उसका दिया दिया गया दिया गया है। तो ऐसे में मतलब क्या करना चाहिए ना, जो पका केला है, जो पका हुआ केला, वो आपको बार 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 मतलब खाना चाहिए। केवल पका केला में ये, और इसका एक मतलब सफल मैं प्रयोग बता दूं कि सुबह में खाली पेट में आप मतलब स्नान ध्यान करके मतलब आए, नहा धो करके शौच से स्नान, शौच और स्नान से निवृत्त होके आए एकदम पवित्र भाव से, जो केला जो ऊपर भाग है उसका मतलब थोड़ा सा काट लीजिए एक एक हिस्से से, मतलब केले को तोड़िए तो एक हिस्से से मतलब थोड़ा वो छिलका निकल गया, और पूरे केले में छिलका नहीं उतारना है पूरा केले का। तो एक तरफ से जो मतलब जो एक तरफ से अग्रभाग से वो जो छिलका निकला हुआ है उसमें क्या करना है आपको, मतलब बिना छिलका निकाले, छिलका बिना उतारे आपको अपने जो छोटी उंगली होती है जिसको कनिष्ठा उंगली, कनिष्ठिका उंगली ऐसा कहा जाता है, जिसको मतलब लिटिल फिंगर या तो स्मॉल फिंगर कहा जाता है, तो वो फिंगर जो है आपको मतलब वो जो उंगली है वो आपको केले के अंदर प्रविष्ट कराना है, मतलब धीरे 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 मतलब भरना है। तो देखेंगे उसमें गड्ढा पड़ जाएगा केले में, केले के अंदर गड्ढा पड़ जाएगा। तो जितना मतलब गड्ढा पड़ेगा आपको, परंतु ध्यान में करना है, नहीं तो फिर केला वो फट जाएगा ना, तो छिलके के साथ साथ में फट जाएगा तो फिर वो कोई काम का नहीं रहेगा। मतलब ऐसे आपको खड्डा मतलब करना है कि उसमें आप एकदम जो मधु है शहद उसमें भरना है। जितना मतलब आपका खड्डा होगा तो उतना ही आपका शहद उसमें भरेगा। तो शहद आपने भर दिया और ऊपर से मतलब शहद भरने के बाद में बाहर से धीरे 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 छिलका उतार दीजिए और उसको डायरेक्ट निगल जाइए, उसको चबाना नहीं है, इसको डायरेक्ट निगलना है, मतलब छोटे छोटे टुकड़े करके आप उसको निगल जाइए मुंह में भर करके। ऐसा प्रतिदिन आपको मतलब सेवन करना है। तो जिनको बार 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 पेशाब होती है, मतलब जिनको बहुमूत्रता भी है, तो भी उनको मतलब जिनको मतलब शुगर के लेवल अधिक मात्रा में बढ़ जाने से भी मतलब स्टार्टिंग लेवल में मतलब प्रारंभिक प्रक्रिया में तो ये बहुत अच्छा मतलब फायदा मिलता है। और मैं एक बात बता दूं, जो लोग पतले हैं और वजन बहुत कम है और जो वजन अपना बढ़ाना चाहते हैं, अपना मतलब थोड़ा मतलब जो सोचते हैं कि मैं अपना हृष्ट पुष्ट दिखूं, मतलब थोड़ा मोटा से मतलब लो, लोग को लोगों को लगे हाँ ये मतलब कुछ है, ऐसा लगना चाहिए, तो आपको प्रतिदिन केले में ऐसे मतलब मधु भर करके आपको सेवन करना चाहिए। प्रतिदिन एक एक केला सेवन करिए, भले एक महीना लगे, दो महीना लगे, तीन महीना लगे, छह महीना लगे, उसमें आप चिंता मत करिए। परंतु केवल पका हुआ केला यदि खाली पेट में खाएंगे तो आपकी अम्ल पित्त का बढ़ेगा, मतलब पेट में अम्ल भी बढ़ेगी और रक्त में पित्त भी बढ़ेगा, ये ध्यान में रखना है। परंतु यदि केले में यदि मतलब मधु डाल करके उधर उसमें गड्ढा खोद करके यदि मतलब मधु डाल करके सेवन करते हैं तो वो पित्त को समान करता है, अम्लता का नाश करता है, शरीर में क्षारीय तत्वों को बढ़ाता है और साथ में आपको भूख भी बढ़ाता है, अच्छे से भूख लाता है और रात को नींद भी आती है और सुबह में पेट भी अच्छे से साफ होता है। इतने सारे लाभ है, इतने सारे फायदे हैं। और फायदा तो और भी बहुत सारे हैं, परंतु मतलब ये आपको तुरंत अनुभव में आएगा, इसलिए मैं बता रहा हूँ। ऐसे मतलब केले का मधु के साथ में देखेंगे ना तो ऐसा कहा जाता है कि छप्पन प्रकार के उसमें फायदे होते हैं, परंतु मैं वो छप्पन सारा प्रकार प्रयोग नहीं अभी बताऊंगा, जब मैं केले के विषय में चर्चा करूंगा तो बताऊंगा। तो ये मतलब होता है। नहीं तो फिर जो मतलब जो हमारा सौंफ होता है, सौंफ लेना है आधा चम्मच, और जो बला का बीज होता है, बला जो नाम का जो वनस्पति है उसका बीज होता है, तो बला का बीज लेना है और आपको क्या करना है कि सौंफ लेना है, दोनों को आधा आधा चम्मच लेना है और उसको चबा चबा करके खाना है। ये सुबह में एक बार, दोपहर को एक बार, शाम को एक बार, रात को एक बार, ऐसे दिन में तीन बार चार बार आपको सेवन करना है। तो उसमें देखेंगे कि आपको बहुत अच्छा उसमें आपको फायदा मिलेगा। यदि मतलब पका हुआ केला नहीं खाता नहीं खा पाते हैं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। यदि ये भी नहीं कर सकते तो आपका जो मतलब पुराना यदि मतलब शहद मिल जाए, पुराना शहद यानी कि आपका मतलब कितना पुराना, एक साल पुराना, जो बोलते हैं ना कि ये एक्सपायरी हो गया है, जिनका जो शहद का एक्सपायरी डेट हो गया है, एक्सपायरी हो गया, उसी शहद को आप जिनको बहुमूत्रता है या तो जिनका शुगर लेवल मतलब बढ़ जाने के कारण बार बार पेशाब हो रहा है, आप ये शहद उनको प्रयोग करने के लिए दीजिए, तो ये औषधि उनके लिए रामबाण की मतलब सिद्ध होगी। फिर लोग मतलब इसमें तर्क करने लगेंगे जाएंगे, लग जाएंगे, अरे वो तो एक्सपायरी हो गया, हम उसका सेवन कैसे करेंगे। ये तर्क केवल वही लोग करेंगे जो उल्लूपैथी से जुड़े हुए हैं, जो उल्लू की बात सुनते हैं ना, वही ये तर्क करेंगे। क्योंकि ayurveda में ऐसा कहा है, मैं नहीं कह रहा हूँ, ayurveda में कहा है कि संसार में जितने सारे वस्तु है कोई भी व्यर्थ नहीं जाना चाहिए, और कोई भी मतलब किसी भी औषधि को, किसी भी द्रव्य को, किसी भी वस्तु को आप यूं ही नहीं फेंक सकते, यूं ही नहीं नष्ट कर सकते, क्योंकि आपको नष्ट करने का अधिकार नहीं है। क्योंकि जिसने सृष्टि किया है वो नष्ट करेगा। आप तो ये द्रव्यों की सृष्टि नहीं करते, फिर आपको नष्ट करने का अधिकार किसने दिया? तो किसी भी मतलब वस्तु को फेंकना नहीं चाहिए, उसको कुछ ना कुछ मतलब किसी ना किसी को वो काम में आएगा ही आएगा, ये ध्यान में रखना है। तो जो भी मतलब जैसे मतलब मान लीजिए आपने बैद्यनाथ, दूध पापेश्वरी या तो डाबर कोई भी मतलब आपने शहद लिया और देखा कि वो एक्सपायरी हो गया है उसमें डेट के तारीख के अनुसार, तो वही जो शहद है वो आपको बहुमूत्रता में काम आएगा, शुगर लेवल में, ये ध्यान में रखना है। तो इसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है, आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। ठीक उसी तरह दूध में घी डाल करके यदि सेवन करते हैं तो भी बहुमूत्रता में बहुत अच्छा फायदा मिलता है, आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। ठीक उसी तरह जो हमारे जो बीस प्रकार का जो प्रमेय है, चाहे मतलब उदक उदक में हो या तो फिर आ, मतलब उदक में हो, काल में हो, संधि हस्ती में हो, या तो फिर नील में हो, रक्त में हो, मधुमेह हो, मतलब जितने सारे मतलब मह है, सने में है, जितने सारे मतलब मह बसा में है आदि है, जो बीस प्रकार के मह लसिका में है आदि, तो सभी प्रमेह में ये सब प्रमेह के अंतर्गत ही आते हैं। चाहे चाहे आप मतलब चरक संहिता में देखे, सुश्रुत में देखे, धन्वंतरी में देखे, भाव प्रकाश में देखे, मतलब कोई भी ayurveda का एक ग्रंथ उठा के देख लीजिए, तो इस इस मतलब उसमें ये जो बीस प्रकार का जो मतलब प्रमेय है वो सब प्रमेय रोगांतर्गत या तो प्रमेय रोगा रोगा रोगांतर्भुक्त, ऐसा मतलब उसमें वर्णन किया गया। तो सारे के सारे जो बीस प्रकार के प्रमेय में आपको यदि मतलब ये समझ में नहीं आ रहा है कि मेरे पास ये रोगी आया, मुझे अभी इसको क्या देना चाहिए, मैं तो ये कौन सा प्रमेय है ये मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि कफ के दस प्रकार के प्रमेय हैं, पित्त के छह प्रकार के प्रमेय हैं, वात वात के वात जनित चार प्रकार के प्रमेय है। तो हो गया ना आपका बीस प्रकार के प्रमेय। ये जब बीस प्रकार के प्रमेय जब आपसे ठीक नहीं होता है तो फिर आपका जो मतलब जो शुक्र धातु से ओज धातु बनता है, ओज धातु फिर आपका जो नष्ट हो जाता है। जब जिसका ओज धातु नष्ट हो गया फिर वो उसको बचा पाना बड़ा मतलब कठिन हो जाता है। तो जो डब्ल्यू एच ओ के मतलब माध्यम से यदि चिकित्सा करते हैं या तो एलोपैथी के माध्यम से हम चिकित्सा करते हैं तो ऐसे में मतलब क्या होता है कि उनका ओज धातु बिगड़ जाता है, फिर वो भगवान को प्यारे हो जाते हैं, ऐसा कहा जाता है, मतलब वो भगवान के पास चले जाते हैं। इसका अर्थ आप समझ चुके होंगे। तो ये जो प्रमेय मतलब होता है तो सबके लिए चरक संहिता में आप देखेंगे, चिकित्सा स्थान में प्रमेय चिकित्सा के में देखेंगे, चरक संहिता में या तो सुश्रुत संहिता में, अष्टांग हृदय में, अष्टांग संग्रह में भी आप देखेंगे प्रमेय चिकित्सा अंतर्गत उसमें लिखा है कि आपका बीस प्रमेय में से कोई भी प्रमेय हो, आपको यदि मतलब आपको औषधि देना है, चिकित्सा करना है, तो उन्होंने एक सरल प्रयोग मतलब उन्होंने कहा है कि क्या है कि आपको मतलब लेना है हल्दी और आंवला और मिश्री, ये मतलब तीनों को बराबर मात्रा में लेना है। या तो फिर हल्दी, यदि मधुमेह है तो हल्दी, आंवला और आपको मधु मतलब शहद, ये आपको क्या करना है, कैसे लेना है ना, कम से कम आंवले का रस जो है तीस एम एल होना चाहिए, ये ध्यान में रखना है, क्योंकि वहां पे तीस एम एल मतलब तो नहीं लिखा है, परंतु एक आढ़क ऐसा लिखा है, आढ़क यानी कि एक तीस एम एल को आढ़क आ जाता है, तो तीस एम एल आपको लेना है। फिर मतलब कहा है कि आपको मतलब आंवला, आंवला तो तीस एम एल हो गया, हल्दी, हल्दी कौन सा, ये जो कच्ची हल्दी होती है ना, कच्चा वाला, उसमें मतलब पका हुआ हल्दी नहीं है, हल्दी का पाउडर नहीं लेना है, कच्चा वाला हल्दी आपको लेना है। तो कच्चा वाला हल्दी तो आपको मतलब आसपास मतलब गांव में या तो जो जंगल में रहते हैं आदिवासी लोग हैं, आप वहां से संग्रह कर सकते हैं। तो कच्चा वाला हल्दी का रस जो है आपको दस एम एल निकालना है, मतलब दो चम्मच निकालना है। तो आंवले का, ताजा आंवले का रस, यदि ताजा आंवले का रस नहीं निकला तो आपको आंवला सूखा लेकर के मतलब मुट्ठी भर लेकर के आपको रात में भिगो देना है एक गिलास पानी में। तो आप उसमें एक गिलास पानी में भिगो देंगे, सुबह में मतलब छान करके उसको हाथों में मसल करके छान देंगे तो काला काला रंग का आपको रस निकलेगा, तो वो होता है आंवले का रस। परंतु आप यदि मतलब इतना आलसू बन जा करके यदि किसी कंपनी का औषधि लेंगे आंवले का रस, तो देखेंगे वो हरा हरा रंग का, ग्रीन रंग का वो आता है। तो परंतु उसमें प्रेजर्वेटिव ढाला जाता है ना, तो जितने सारे मतलब औषधियों में प्रेजर्वेटिव ढाला जाता है, केमिकल ढाला जाता है उसको सुरक्षित रखने के लिए, तो हमारे शुक्र धातु को नष्ट करते हैं, शुक्र धातु को बिगाड़ देते हैं। ये सबसे पहले ये ध्यान में रखना है। जिसमें मतलब प्रेजर्वेटिव मिला हो वो औषधि हमें सेवन नहीं करना है। आज तो मैंने कई कई कंपनियों को देखा, ये आरोग्यवर्धिनी बट्टी में भी उसमें प्रेजर्वेटिव है, शुद्ध शेखर रस में भी प्रिजर्वेटिव है, वसंत कुसुमाकर रस में भी प्रिजर्वेटिव है, योगेंद्र रस, रसराज रस, वात चिंतामणि, ये सब मतलब औषधियों में भी प्रिजर्वेटिव पाया जाता है। तो मैं मतलब मन मन सोचने लगा कि ये सब औषधियों में प्रिजर्वेटिव की क्या आवश्यकता है, क्योंकि मैं जब मतलब योगेंद्र वात चिंतामणि, रसराज रस और ये तरुण वसंत रस, वसंत कुसुमाकर, स्वर्ण वसंत मालती, ये सब बनाता हूँ तो ये मेरा तो सालों साल रहता है बिना प्रिजर्वेटिव के। तो ये लोग को ये मतलब प्रिजर्वेटिव की आवश्यकता क्या है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो बाद में पता चला कि जो औषधि निर्माण का जो विधि है मतलब उसमें समय लगता है। जैसे मतलब तरुण वसंत रस है तो तरुण वसंत रस बनाने के लिए तीन महीने लगते हैं। ठीक उसी तरह वसंत मालती रस जो स्वर्ण वसंत मालती है उसको बनाने के लिए डेढ़ महीने लगते हैं। योगेंद्र रस रस योगेंद्र रस को बनाने के लिए एक सप्ताह लगता है। वात चिंतामणि को बनाने के लिए भी पांच दिन लगते हैं। रसराज रस को बनाने के लिए भी कम से कम चार से पांच दिन या तो छह दिन, एक सप्ताह ऐसा लगता है। तो ये लोग क्या करते हैं, एक ही दिन में ही मतलब सुबह में ढाला दस ग्यारह बजे, मतलब वो मशीन के अंदर शाम को तीन चार बजे तक वो टेबलेट में फॉर्म में बंद करके पैकिंग होकर के वो पार्सल निकल जाता है। मतलब एक ही दिन में पैकिंग होकर के पार्सल निकल जाता है बिक्री के लिए। तो आप इसमें से मतलब अनुमान लगा सकते हैं कि फिर वो कैसे काम करेगा, आप इसमें से मतलब आप अनुमान लगा सकते हैं। इसके लिए उन लोग को प्रिजर्वेटिव ढालना पड़ता है, वो खराब ना हो इसके लिए। तो इसके लिए इसलिए इसी आधार पर वो काम करता है। कैसे काम करता होगा आप अनुमान लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे ज्यादा बोलूंगा तो फिर मतलब सब मेरे पीछे पड़ जाएंगे। तो जो प्रमेह मतलब कोई भी प्रमेह होता है तो कच्चा आंवले का, कच्चा हल्दी का रस लेना है दो चम्मच, आंवले का रस लेना है आपका कम से कम तीस एम एल, आप ज्यादा भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है प्रमेह रोग में। फिर उसमें एक चम्मच आपको पुराना शहद, पुराना शहद यानी कि जो एक साल हो गया हो वही आपको मतलब शहद लेना है, मतलब पुराना मधु, उसमें एक चम्मच या तो दो चम्मच डाल करके गुला घोल करके आपको पी लेना है। परंतु ये जो चरक संहिता में मतलब बताया है मधु, तो कुछ कुछ वैद्य लोग क्या करते हैं, अरे चरक संहिता में, सुश्रुत संहिता में, अष्टांग संग्रह में, अष्टांग हृदय में, भाव प्रकाश में, सभी ग्रंथ में कहा है कि मतलब आंवला, हल्दी और मधु, मधु मिला के देने से हम लोग देते हैं तो उसका शुगर लेवल बढ़ जाता है। परंतु कैसे देना है वो अपनी बुद्धि, अपने तर्क नहीं लगाते, अपनी युक्ति नहीं लगाते, केवल लिखा है बस दे दो, मतलब प्रयोग नहीं मिला तो छोड़ दो। तो फिर बोलते हैं कि मतलब चरक संहिता की बात लिखी मतलब जो झूठी है, परंतु कैसे झूठ हो सकती है। उस समय हमें मतलब क्या करते थे, जंगल से मतलब मधु संग्रह करके लाते थे, तो हमें अच्छी गुणवत्ता वाले मिलते थे, विशुद्ध मिलता था, शुद्ध मिलता था, संस्कृत मधु मिलता था। आजकल क्या करते हैं, मधुमक्खी की खेती करते हैं, तो फिर उसमें मतलब खेती करते हैं तो कैसे मतलब होगा, जैसे मतलब जंगल का शेर और सर्कस का शेर, दोनों में अंतर तो है, पार्थक्य तो है। तो ये बात लोगों को समझ में नहीं आती, यही दिक्कत हो जाती है। तो कोई बात नहीं, आप यदि मतलब ये प्रयोग करते हैं ना, तो मतलब आपका मतलब यदि किसी को स्वप्न दोष भी हो जाता है तो केवल आंवले का रस में कच्चे हल्दी का रस और ये पुराना मधु ये मिला करके उसको केवल पंद्रह दिन या एक महीने के लिए दे दीजिए, तो दे देंगे, वो देखेंगे ना उसका स्वप्न दोष पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। जिनका शीघ्र पतन है वो भी, उसमें भी बहुत अच्छा फायदा मिलता है, आप ऐसे देखेंगे तो। ठीक इसी तरह जिनका मतलब जो पूरे शरीर में, पूरे बॉडी में देखेंगे कि पूरा एकदम मतलब शोथ आया है, मतलब पूरा सूजन आया है, उतर आया है, तो ऐसे में मतलब क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले जो जो मतलब परिणाम मिलता है वो है पुनर्नवा, क्योंकि पुनर्नवा भवती इति पुनर्नवा ऐसा कहा जाता है। मतलब सूजन उतारने के लिए पुनर्नवा सबसे श्रेष्ठ है। तो पुनर्नवा का काढ़ा दे दीजिए, पुनर्नवा का रस दे दीजिए, या तो पुनर्नवा का जो जड़ है।
उसका चूर्ण बना करके मधु के साथ में उसको चटा दीजिए, तो उसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। फिर दूसरे में क्या आता है कि गोमूत्र आता है। गोमूत्र बहुत अच्छा मतलब परिणाम देता है गोमूत्र। तो आपको गोमूत्र कितनी मात्रा में पिलाना है, एक ही बार में सौ एम एल पिला देना है। यदि गोमूत्र अर्क पिलाते हैं तो पचास एम एल पिलाइए, यदि गोमूत्र पिलाते हैं तो सौ एम एल पिलाइए। उसमें घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि हमारे मतलब पूरे शरीर में सूजन आई है, चाहे वो हृदय के कारण, यकृत के कारण, प्लीहा के कारण, या तो फिर मतलब वृक्क यानी कि किडनी के कारण, या तो आपका मतलब पेशाब नहीं हो पा रहा है, मतलब बहुमूत्रता के कारण, मतलब किसी भी कारण से आपका यदि मतलब सूजन आया है तो सूजन उतर जाती है। इसके लिए आप गोमूत्र का सेवन करा सकते हैं। ठीक उसी तरह और क्या मतलब होता है कि जो बेल का जो पत्ते होते हैं, बिल्व वृक्ष का, उसके पत्तों का यदि मतलब हम रस यदि मतलब पिलाते हैं, कितने कितनी मात्रा में, चार चम्मच सुबह, फिर चार चम्मच दोपहर को, फिर चार चम्मच शाम को, ऐसा दिन में तीन बार देना है, तो उसमें हमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह और क्या है, तो बोलते हैं कि जो मतलब मकोई है, मकोई नाम का जो वनस्पति है, उसका यदि अर्क मिले तो ठीक है, यदि अर्क ना मिले तो जो गांव में रहते हैं, पुरपल्ली में रहते हैं, तो उनको तो ये वनस्पति मतलब बड़े सरलता से मतलब प्राप्त हो जाती है। तो उसका मतलब मकोई का रस यदि हम पीले, पीने के लिए दे देते हैं तो उसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह यदि आपको यदि मतलब सूखा जो सूखा हुआ जो मूली है, जो सूखी मूली या तो सूखा मूला मतलब जो बोलते हैं मूली बोलते हैं, तो सूखी मूली कितना मात्रा में लेना है, तो कम से कम बीस ग्राम लेना है, और उसमें काली मिर्च का चूर्ण जो है आधा चम्मच मिलाना है, और मिला करके उसको काढ़ा बनाना है एक गिलास पानी में, आधे गिलास बचे तो उसको पीने के लिए देना है। तो ऐसे में भी मतलब जब हम करके देते हैं, प्रयोग करके देते हैं, तो उसमें भी हमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह यदि किसी का मतलब ये बढ़ गया, मतलब क्या प्लीहा बढ़ गया, जिसको मतलब स्प्लीनाटोमेगाली ऐसा रिपोर्ट में आता है, सोनोग्राफी रिपोर्ट लेके हमारे पास मतलब रोगी आते हैं, तो उसमें लिखा रहता है कि स्प्लीनाटोमेगाली है। तो ये जो मतलब प्लीहा बढ़ जाना, या तो प्लीहा में मतलब सिस्ट बढ़ जाना, या तो फिर मतलब कभी कभी क्या होता है कि अग्नाशय में भी मतलब कुछ दिक्कत आ जाती है, तो हमारे पास वो रोगी रिपोर्ट लेके आते हैं, डायरेक्ट तो नाड़ी दिखा करने नहीं आते, परंतु रिपोर्ट लेके आते हैं। तो इसमें मतलब हमें क्या करना है, क्या क्या देना है, तो सबसे पहले गोमूत्र उनको पिलाना है, सौ सौ एम एल गोमूत्र पिलाना है, यह ध्यान में रखना है। ठीक उसी तरह आपका मतलब जो है गोमूत्र तो मतलब पिलाना ही पिलाना है। यदि त्रिफला यदि मिले, मतलब दस ग्राम हरड़े हरितकी, बीस ग्राम बहेड़ा और चालीस ग्राम आंवला, ऐसी मतलब मात्रा में आपको सुखा लेना है और उसको दो गिलास पानी में आपको उबालना है, और उबालते उबालते जब आधा गिलास बचे तो उसको छान लेना है और थोड़ा ठंडा करके उसको पीने के लिए देना है। केवल यही करना है, दिन में एक बार, मतलब सुबह में एक बार, शाम को एक बार, सुबह में एक बार, शाम को एक बार, दूसरा कोई मतलब कोई औषधि नहीं देना है, ये ध्यान में रखना है। तो इससे भी बहुत अच्छा फायदा मिल जाता है। ठीक उसी तरह जो घृत कुमारी है, जिसको एलोवेरा, एलोवेरा के नाम से तो मतलब रामदेव बाबा ने कितने कितने करोड़ों की उन्होंने मतलब व्यापार किया तो कह नहीं सकते। केवल आंवला एलोवेरा, आंवला एलोवेरा वो रट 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 के तोते की तरह उन्होंने अपना व्यापार को कहाँ से कहाँ पहुंचा दिया। तो जो भी है, ये जो घृत कुमारी है, घृत कुमारी का रस उनको पीने के लिए दीजिए तो उसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। और रात को सोने से पहले रात को सोने से पहले मतलब कम से कम पचास एम एल एरंड का तेल लेना है और उसमें जोखार एक ग्राम मिलाना है। एक ग्राम मिला करके जोखार को उसको पीने के लिए देना है रात को सोने से पहले। यही करना है, मतलब दिन केवल रात को एक ही बार देना है, दिन भर में नहीं देना है, नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। गड़बड़ क्या मतलब वो केवल मतलब सो के तो केवल बाथरूम में ही मतलब पड़ा रहेगा, इसके लिए ये ध्यान में रखना है। ठीक उसी तरह जब मतलब किसी भी मतलब गले में मतलब कोई शोथ हो जाता है, जिसको गलगंड, गंडमाला या तो ग्रंथि या तो फिर मतलब गले में कोई घाव हो जाए, तो उसके लिए मतलब क्या करना है, केवल दो ही मतलब मैं प्रयोग बता रहा हूँ क्योंकि उसमें मतलब बहुत अच्छा फायदा मिलता है। एक है गोमूत्र का काढ़ा, मतलब गोमूत्र देना है, और दूसरा है जो कचनार होता है, कचनार का छाल का काढ़ा, ये आपको घरेलू घरेलू उपचार में आप इसका दे सकते हैं। गोमूत्र सौ सौ एम एल उसको पीने के लिए दे सकते हैं, और मतलब इसको खाने से पहले और खाने के एक घंटे बाद में कचनार का छाल लगभग बीस ग्राम लीजिए, और जो बेडंग ना बाईबिडंग होता है उसका छाल, बाईबिडंग बोल रहा हूँ, वरुण का छाल, वरुण का छाल बीस ग्राम लीजिए। तो कचनार का छाल बीस ग्राम और वरुण का छाल बीस ग्राम, तो दोनों को मतलब एक गिलास पानी में उबाल करके सबसे पहले उन दोनों को जो छाल है उसको जोकोड़ बना जोकोड़ कर लीजिए, फिर उसको एक गिलास पानी में उबाल करके आधा गिलास बचे तो उसको छान के लिए छान करके पीने के लिए दीजिए। और इसको कब देना है ना, भोजन के एक घंटे के बाद में देना है, नहीं तो फिर मतलब आप लोग बोलेंगे कि भोजन के एक घंटे बाद क्यों, हम आधे घंटे में क्यों नहीं दे सकते? तो दे सकते हैं, परंतु क्या होगा कि जैसे ही वो अंदर जाएगा तो उनको उल्टी आना शुरू हो जाएगा और जो खाया पिया है वो सब बाहर निकल आएगा। तो फिर उसे ऐसे में क्या होगा, लिवर में, छाती में, पीठ पेट में, कंधे में वो दर्द होने लगेगा, गले में भी दर्द होने लगेगा। इसके लिए ये ध्यान में रखना है। ठीक उसी तरह जब मतलब हमारे शरीर में उपदंश हो जाए, उपदंश यानी कि जिसको सुजाक, सुजाक, सोजाक, सुजक ऐसा मतलब कहा जाता है, तो इसको संस्कृत में उपदंश ऐसा माधव निदान में मतलब कहा है। तो उपदंश में मतलब क्या करना है ना, गिलोय का जो रस है वो बहुत अच्छा मतलब काम करता है। सबसे पहले तो गिलोय का रस दे सकते हैं, या तो कच्चे हल्दी का जो रस है उसमें कच्चे हल्दी का रस ऐसे ही नहीं देना है, नहीं तो फिर क्या होगा, उसके गले में जलन होगा और फिर मतलब पेट में भी जलन होगा और खुजली भी होगी मुंह में। इसके लिए कच्ची हल्दी का रस एक चम्मच और उसमें मधु मिलाना है एक चम्मच, ये दोनों को पहले घोल करके मिलाना है, उसके बाद में उसको चाटने के लिए देना है, चटाने के लिए देना है, तो उसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। नहीं तो फिर क्या करना है, जो आंवले का रस है वो आंवले का रस यदि हम देते हैं तो उसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। नहीं तो फिर क्या करेंगे, जो मंजिष्ठा है, मंजिष्ठा नाम का जो वनस्पति है उसका और अश्वगंधा का, ये दो जो अश्वगंधा होता है, अश्वगंधा अश्वगंधा ऐसा कहा जाता है, तो दोनों का जड़ों का मतलब मूल जो होता है, जड़ होता है, उन दोनों को मतलब लगभग इसमें से पांच ग्राम उसमें से पांच ग्राम ले लीजिए और ले करके आपको क्या करना है, एक गिलास पानी में उबालना है और जब आधा गिलास बचे तो उनको सेवन करने के लिए देना है और थोड़ा हल्का गर्म रहे तो सेवन करने के लिए देना है, तो उसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह जो कदम जो वनस्पति होती है, बहुत बड़ा पेड़ होता है कदम, जो कदम में कदम की डाली पर भगवान श्री कृष्ण बैठा करते थे।
आप कभी वृंदावन, गोप, मथुरा उधर जाएंगे तो चारों ओर केवल कदम के वृक्ष आपको देखने को मिलेंगे। तो ये जो कदम का जो वृक्ष है उसका छाल लेना है, ताजा छाल, और उसका ताजा छाल का रस निकाल करके उसको पीने के लिए देना है, तो उसमें आपको बहुत अच्छा आपको फायदा मिलेगा। ठीक उसी तरह और क्या मतलब है तो जिसको मतलब जो क्या होता है, सफेद चंदन लेना है, सफेद चंदन लगभग मतलब उसका पाउडर लेना है एक चम्मच, और बबूल का जो गोंद है वो बबूल का गोंद लेना है एक चम्मच, और उसमें जो कसेरू होता है कसेरू का छाल लेना है एक चम्मच, और दारू हल्दी एक चम्मच। ये चारों में से एक एक चम्मच लेकर के आप उसको काढ़ा बना करके दो गिलास पानी में, जब आधा गिलास बचे तो उसको छानने के छान करके पीने के लिए दीजिए, तो उसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह जो उदुम्बर होता है, उदुम्बर का जो वृक्ष होता है जिसको गुलर कहा जाता है, तो उदुम्बर का वृक्ष से उसका स्वरस निकालना है। उसका स्वरस निकालने की विधि ayurveda में ऐसा बताया गया है बृहत निघंटु रत्नाकर में कि सबसे पहले आपको एक कांच का शीशी, कांच का बोतल आपको संग्रह करना है, जिसका मतलब जो मुख है वो चौड़ा वाला ना हो, एकदम मतलब थोड़ा मतलब एकदम छोटा सा मतलब जो मुख हो, जैसे मतलब अधिक मात्रा में ना हो। जैसे ये थम्स अप कोका कोला का जो मतलब कांच का बोतल मिलता है तो उसका बोतल का मुख कितना होता है, एकदम छोटा सा मुख होता है, तो ऐसा ही मतलब मुख वाला होना चाहिए। उसको लेकर के गए, परंतु वो लंबा होना चाहिए, जैसे शराब का कोई बोतल होता है लंबा लंबा होता है ना, वैसा ही मतलब बोतल लेकर के जाना चाहिए। और शाम के समय लगभग तीन चार बजे के बाद में आपको लगभग चार बजे पांच बजे ऐसा जाइए, और उत्तर दिशा, पूरब दिशा की ओर मुंह करके उत्तर की दिशा में आपको खोदना है। ये ध्यान में रखें, हमेशा जो है उत्तर दिशा में आपको खोदना है। तो उत्तर दिशा में आपको जब मतलब खोदेंगे ना तो उसका फिर मतलब आपको एक जड़ मतलब मिलेगा, छोटा सा या तो मोटा सा जो भी जड़ मिले आपको मिलेगा। तो उसको क्या करना है, सबसे पहले उस जड़ को आप साथ में पानी भी लेकर गए होंगे, तो उसको आपको क्या करना है, उसको पहले धो लेना है जड़ को। जड़ को धोने के बाद में वहां पे बोतल जैसे रह सके ऐसा आपको मतलब थोड़ा गड्ढा वहां पे थोड़ा और थोड़ा खोदना है। खोदने के बाद में वो जो जड़ है उसको काट करके कैंची से, और जो जड़ है वो बोतल के अंदर आपको छोड़ देना है। और आपको छोड़ करके उसमें ऊपर मतलब थोड़ा कपड़ा या तो ऐसा कुछ मतलब थोड़ा ढक देना है, जैसे मतलब वहां पे कोई छिपकली या तो कोई कीड़े मकोड़े उसमें कोई गंदा ना कर सके, उसको खराब ना करे, इसके लिए एक जाली लगा करके या तो फिर उसको जैसे भी हो मतलब सुरक्षित करना है। आप अपने उपाय से उसको अपने हिसाब से सुरक्षित कर ले, तो उसको सुरक्षित रख करके आप चले आइए। रात भर उसमें से क्या होगा, उदुम्बर जो पेड़ है, वृक्ष है, उसका रस निकलेगा और उसके रस निकल करके उसमें जमा होगा इसमें। तो जमा होते होते फिर मतलब क्या होगा, सुबह में आपको जाना है और जा करके उसका मतलब जितना भी आपका जमा होगा उतना रस आपको लेकर के आना है। और वही इस, ये जो है इसको उदुम्बर रस कहा जाता है। तो ये जो रस है इतना ठंडा कारक है, मतलब शीतल कारक है, कुछ कहा नहीं जा सकता। ये उपदंश के लिए रामबाण औषधि सिद्ध हुई है, परंतु आजकल मतलब ये मिलता नहीं है, इसके लिए ये दिक्कत की बात होती है, क्योंकि आजकल कोई भी वैद्य ऐसा निकालते नहीं है। और एकदम मतलब सफेद सफेद रंग का, मतलब पूरा प्लेन रंग का, तो देखने को मतलब मिलता है। तो एकदम मतलब सफेद रंग का, मतलब इधर से देखेंगे तो आप मतलब कांच के बोतल में एकदम सफेद सफेद रंग का निकलता है। और उसको जब सेवन करेंगे तो थोड़ा खट्टा थोड़ा मीठा उसका स्वाद आता है। क्योंकि मैंने एक बार निकाला था लगभग सात वर्ष पहले, दो तीन बार, अभी सात वर्षों से मैंने निकाला नहीं उसका रस। तो उस समय मतलब मैंने अनुभव किया था। तो जिसको भी दे देते हैं उसमें जो उपदंश है पंद्रह दिन में उपदंश जो है पूरी तरह से ठीक हो जाता है, परंतु वो रस सही होना चाहिए। आजकल मतलब यदि वैद्य, परंतु वो बहुत कम निकलता है। तीन वृक्ष से निकालेंगे ना तो एक लीटर, एक लीटर निकलेगा, तीन, तीन पेड़ से, मतलब तीन रात आपके ऐसे मतलब निकालते निकालते उसको एक मतलब बोतल में भरेंगे तो एक लीटर निकलता है। तो इसका अर्थ है कि एक बोतल में, एक वृक्ष में से एक रात में तीन सौ से तीन सौ पचास तक, साढ़े तीन सौ एम एल तक रस निकलता है। ये मैं अपने अनुभव से ऐसा बता रहा हूँ। तो ठीक उसी तरह जो सालमली नाम का जो वनस्पति है उसका भी ऐसे ही रस निकाला जाता है, जैसे उदुम्बर का रस निकाला जाता है तो सालमली नाम का वनस्पति से भी ऐसे ही उसका रस निकाला जाता है। और ये रस भी जब हम मतलब प्रयोग करते हैं तो भी हमें बहुत अच्छा उसका फायदा मिलता है। तो आप इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। ठीक उसी तरह जिनको मतलब बहुत सारा मतलब चर्म रोग हो गया है, मतलब, मतलब जितने सारे सोरियासिस हो, चाहे मतलब जो भी मतलब स्किन का कोई भी मतलब एलर्जी हो, स्किन का कोई भी मतलब रोग हो, तो आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए, नीम का पंचांग का चूर्ण सबसे पहले आपको दे देना चाहिए। तो नीम का पंचांग का चूर्ण जब हम मतलब दे देते हैं तो ये बहुत मतलब अच्छा काम करता है। मतलब आपका स्किन का कोई भी मतलब हो, आप उसको मतलब घबराना नहीं है, केवल उसको प्रयोग कर देना है, तो आपको उसमें प्रयोग मतलब परिणाम जो है आपको उसमें मतलब मिलेगा ही मिलेगा। आप इसको मतलब कभी भी प्रयोग करके देखेंगे तो प्रयोग मिलेगा ही, मतलब परिणाम मिलेगा ही मिलेगा। तो नीम का पंचांग का चूर्ण आपको देना है। यदि इसको खाली पेट में देना है, चाहे आप मतलब घी के साथ में दे सकते हैं, मधु के साथ में दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक उसी तरह क्या है ना, त्रिफला चूर्ण को घी के साथ में आपको प्रयोग कराना है। मतलब त्रिफला का चूर्ण एक चम्मच लीजिए तो दो चम्मच उसमें घी मिला करके चाट लीजिए, उसके बाद में गुनगुना मीठा दूध आपको पी लेना है, ये करना है। और रात को सोने से पहले बाकुची चूर्ण जो है उसमें कैसे मतलब करना है ना, बाकुची का चूर्ण आपको लेना है कम से कम आधा चम्मच मतलब तीन ग्राम, और उसमें एक ग्राम जो है सेंधा नमक आपको मिलाना है। खाली बाकुची का चूर्ण कभी भी सेवन नहीं करना है, नहीं तो फिर शरीर में मतलब एक, एक प्रकार से जलन, गर्मी मतलब अनुभव होने लगेगी। तो फिर मतलब क्या करना है, सेंधा नमक उसमें मिला देते हैं तो जलन को थोड़ा शांत कर देगी, क्योंकि मधुर अम्ल लवणम ये क्या करते हैं, कफम वर्धयति, ये मतलब ऐसा कहा जाता है। तो ये कफ की मात्रा को बढ़ाएगी शरीर में तो हम आपका रोग प्रतिरोधक शक्ति जो है बढ़ने लगेगा। इसके लिए सेंधा नमक उसमें मिला करके एक ग्राम की मात्रा में उसका प्रयोग करते हैं तो उसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह तो यदि आपको मतलब शरीर में कुछ भी मतलब मतलब एलर्जी होता है तो एलर्जी में मतलब क्या करना है, ये जो मतलब सोना गेरू है, मैंने मतलब कई बार मतलब मैंने बोला है सोना गेरू के विषय में, जिसको गेरू, सोना गेरू, स्वर्ण गेरिक, गेरिक, ऐसा उसके बहुत सारे नामों से जाना जाता है। तो जो सोना गेरू होता है, शुद्ध सोना गेरू लेना है। मैंने शायद मतलब कल मैंने बोला था सोना गेरू को शुद्ध करने के लिए, तो मैं आज दोबारा नहीं बोलूंगा। तो जो सोना गेरू होता है, शुद्ध सोना गेरू, उसको लाइए और उसको दूध में या तो फिर पानी में पानी मतलब ये जो टंकी का पानी ये नहीं लेना है, कुएं का पानी होता है ना, वो कुएं का पानी लेना है और उसमें पानी में मिला करके थोड़ा मलहम भाती लेप बना लीजिए। और जहां जहां आपको मतलब एलर्जी है या तो घाव है या तो फिर स्किन का कुछ भी मतलब समस्या है, तो या तो सोराइसिस भले हो, तो उसमें आपको मतलब ये लेप लगाना है। यदि आपको सोना गेरू में पानी मिलाने में आपको मतलब यदि दिक्कत होती है तो आप उसमें सोना जो सोमराजी तेल है, बाकुची का तेल है, नीम का तेल है, करंज का तेल है, या तो फिर जो महामरिचादि तेल है, तुम्बरक तेल है, चा, चाल मोगरा जिसको बोलते हैं, तो नहीं तो फिर मतलब विषगर्भ तेल है, तो ये जितने सारे मतलब तेल है इनमें से कोई भी एक तेल आप मतलब ले सकते हैं, या तो फिर जो विष तेल है या तो शंखुआ तेल है, ये सब का मतलब जब हम प्रयोग करते हैं तो भी हमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह और क्या करना है, ये जो होता है ना खजूर, खजूर का मतलब काढ़ा बना करके उसको सेवन करने के लिए देना है और भोजन के एक घंटे के बाद में इसको देना है और दिन में कम से कम तीन बार उसको मतलब देते रहना है। और साथ में क्या करना है, सुबह में खाली पेट में अदरक का रस निकालना है दो चम्मच और घी उसमें मिलाना है एक चम्मच, ये ध्यान में रखें। और दोनों को मिला करके थोड़ा हल्का सा मतलब गर्म पानी गर्म कीजिए, पानी मतलब एकदम मतलब उबल गया तो उसमें से भाप निकलता है, तो उसी जो पानी का जो भाप निकलता है उसी भाप में इसको गर्म कर दीजिए, अदरक का रस और ये घी दोनों को मतलब गर्म हो गया और उसको चाटने के लिए दे दीजिए, चाटते चाटते सेवन कर लीजिए, तो इसमें भी मतलब बहुत अच्छा फायदा मिलता है। और एक प्रयोग है कि रात को सोने से पहले या तो सुबह में नहाने से पहले सरसों का तेल लीजिए सौ ग्राम और उसमें दस ग्राम आपको जौ खार मिलाना है, तो दोनों को मतलब क्या करना है, आपको थोड़ा घोल लेना है। जैसे कि मतलब जो सेंधा नमक है दस ग्राम, उसमें ये सेंधा नमक नहीं, जोखार, जोखार जो दस ग्राम है वो सरसों का तेल में पूरी तरह से घुल जाए। घुलने के बाद में उसको शीशी में भर के रखे और उसमें से थोड़ा थोड़ा लेकर के पूरे शरीर में मले, बदन में मले, मतलब मलना मतलब थोड़ा पांच मिनट तक दस मिनट तक मसाज करना है, अभ्यंग करना है। उसके बाद में आपको क्या क्या करना है, आपको नहा लेना है, ठंडे पानी में नहाना है, गर्म पानी में बिल्कुल नहीं नहाना है, और ना धूप में निकलना है, आग के पास में खड़ा होना है, या तो अधिक मैथुन करना है, ना अधिक परिश्रम करना है, ना ही मतलब पहाड़ चढ़ना है, ना बाहर जाना है, तो दौड़ना नहीं है, ये सब मतलब विषय में थोड़ा ध्यान रखना है। और मतलब शोक नहीं करना है, क्रोधित नहीं होना है, किसी के विषय में मतलब निंदा नहीं करनी है, ये सब बातों में भी मतलब ध्यान रखना होता है। क्योंकि ये जो मतलब होता है, ये जो एलर्जी, ये मन से भी मतलब थोड़ा संबंध रहता है, इसके लिए हमारे मन को भी स्वस्थ रखना परम आवश्यक है, तो ये भी मतलब ध्यान रखना होता है। ठीक उसी तरह जिनको मतलब हाइपर एसिडिटी हो जाती है, तो ऐसे में मतलब क्या करना है, तो हाइपर एसिडिटी में सबसे पहले आजकल जो बाजार में मिलता है सेव का मुरब्बा, आंवले का मुरब्बा, ये बहुत अच्छा मतलब काम करता है, आप इसका दे सकते हैं। सेव का मुरब्बा, आंवले का मुरब्बा तो आपको मतलब मिलता ही मिलता है बाजार में। तो सेव मतलब उसमें छोटे छोटे टुकड़े होते हैं सेव के, तो प्रतिदिन एक एक सेव आपको उसमें से खाना है।
और इसको यदि और उसकी गुणवत्ता को बढ़ाना है और कारगर बनाना है तो जो अमृत धारा होती है, मतलब एक, एक किलो मतलब लेके आइए आंवले का मुरब्बा या तो सेब का मुरब्बा, वो तो किलो के हिसाब से वो डब्बे में पैकिंग होकर आता है। तो उसमें अमृत धारा जो है दो चम्मच उसमें डाल दीजिए और उसको थोड़ा मतलब थोड़ा चमचे से हिला दीजिए, बस छोड़ दीजिए। और प्रतिदिन एक एक आंवला, आंवला मुरब्बा या तो फिर सेब का मुरब्बे से प्रतिदिन एक एक सेव उसको सेवन करिए, मतलब भोजन के लगभग आधा घंटा एक घंटे बाद में दिन में तीन बार चार बार ऐसा सेवन कर सकते हैं। तो इसको सेवन करने से क्या होगा, आपको एक बार दो बार तीन बार ऐसा दिन में दस्त होने लगेंगे, पतले पतले दस्त होने लगेंगे। तो आपको घबराना नहीं है और औषधि को बंद नहीं करना है, तो ये बहुत अच्छा फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह जो अनार का रस होता है, अनार का रस भी मतलब बहुत अच्छा उसमें फायदा मिलता है, मतलब हमारा अम्ल पित्त के हाइपर एसिडिटी को कम करते हैं। ठीक उसी तरह जो मुनक्का होता है, मुनक्का का मतलब उसमें क्या करना है कि उसका काढ़ा बनाना है और काढ़ा बना करके मिश्री के साथ में उसको काढ़ा बनाइए और जब मतलब बाहर निकालिए, मतलब दस, दस मुनक्का लीजिए और दस मुनक्का में आपको क्या करना है, एक गिलास पानी में उसको काढ़ा बनाइए, मिश्री एक चम्मच लेकर के, जब आधा गिलास बचे तो छान लीजिए, ठंडा होने पर उसमें आपको एक चम्मच मधु मिला करके उसको सेवन करना है ठंडा ठंडा, तो भी मतलब हाइपर एसिडिटी में बहुत अच्छा फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह ये जो दूध और घी है, ये हाइपर एसिडिटी को बहुत अच्छा मतलब कम करते हैं। मतलब आपको गुनगुना दूध लेना है और उसमें घी एक चम्मच मिलाना है, तो घी गुनगुना दूध में मिल करके वो पिघल जाएगा, तो फिर उसके बाद में आपको क्या करना है, इसको घटाघट पी लेना है, तो ये बहुत अच्छा फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह नारियल के पानी में यदि आप मतलब नींबू निचोड़ करके यदि पीते हैं नारियल का पानी में, तो भी उसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। मतलब सुबह सुबह मतलब इसको पीना है। लोग बोलते हैं कि शाम को नारियल का पानी नहीं पीना है, लेकिन सुबह में भी मतलब नारियल का पानी पीजिए और शाम को भी मतलब पीजिए नारियल के पानी में नींबू निचोड़ करके, तो हाइपर एसिडिटी में बहुत अच्छा फायदा मिलता है और रात को बहुत अच्छी नींद आती है। और ऐसा कहा गया है कि पित्त शयनम पित्तनाशाय, यदि आपको रात को अच्छे तरह से सात घंटे नींद आती है तो आपका पित्त समान हो गया समझिए, आपका पित्त के लिए आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये एक सूत्र है, एक लक्षण है, तो इसके ऊपर मतलब थोड़ा आपको ध्यान देना है। ठीक उसी तरह यदि आपको आंखों की कोई भी समस्या हो तो सबसे पहले आपको त्रिफला चूर्ण और त्रिफलादि घृत, ये दोनों औषधि आपके पास होना चाहिए। यदि आपके मतलब पास में कुछ भी हो तो आप सबसे पहले शहद डाल दीजिए, जो मधुरा मधु होता है एक बूंद करके मतलब दोनों आंखों में डाल दीजिए। तो यदि मतलब एक दिन में यदि ठीक नहीं हुआ तो फिर आपको मधु नहीं डालना है, उसके बाद में आपको गुलाब जल डालना है, जो गुलाब अर्क होता है। यदि उसने आपको मतलब एक दो बार डाला, दो दो घंटे छोड़ करके आपको आराम नहीं मिल रहा है, तो फिर आपको क्या करना है कि जो मतलब सहीजन का जो पत्ते होता है, सहीजन का पत्ता, उसको लेकर आना है और उसको कूट पीस करके उसका रस निकालना है। रस निकाल करके मतलब लगभग कितना, एक चम्मच निकालिए और एक चम्मच मधु मिला करके उसको एक शीशे में भर के रख लीजिए और एक एक बूंद जो है आपको दोनों आंखों में डालना है, दो दो घंटे छोड़ छोड़ करके। तो ये भी मतलब बहुत अच्छा फायदा मिलता है। यदि ये नहीं कर सकते तो जो अगस्ती का पत्ता होता है, अगस्ती जो बहुत बड़ा वृक्ष है, अभी कार्तिक महीने में अगस्ती का साग खाने के लिए ayurveda में कहा गया है। तो अगस्ती का जो पत्ता होता है उसका भी रस निकालना है और उसका रस निकाल करके या तो फिर उसका फूलों को, जो अगस्ती का फूल होता है, अभी यही मतलब महीने में आपको मिलेगा अगस्ती का फूल, ये महीने में और मार्गशीर्ष पौष तक मतलब मिलेगा। तो उसका फूल को यदि घी से, देसी गाय का घी से यदि उसको भून करके यदि सेवन करते हैं तो भी हमारे आंखों के बहुत सारे रोग जो है वो नष्ट हो जाते हैं। तो ये ध्यान में रखना है। नहीं तो फिर त्रिफला का चूर्ण एक चम्मच लीजिए और उसमें त्रिफलादि घृत, महात्रिफलादि घृत दोनों में से कोई भी मिले तो, या तो फिर बृहद त्रिफलादि घृत, तीनों में से कोई भी मिले। यदि ये तीनों नहीं मिलता है तो देसी गाय का घी दो चम्मच लीजिए, उसको घोल लीजिए और उसको पी लीजिए। और उसके बाद में गुनगुना पानी एक गिलास मतलब पी लीजिए, उबाला हुआ पानी, तो भी उसमें मतलब आंखों के लिए बहुत अच्छा काम करता है। ठीक उसी तरह <clears throat> जिनको सर में दर्द होता है या तो सर में मतलब बार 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 जो है वो चक्कर आने लगते हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है ना, आपको जो मतलब घी है, एक चम्मच घी लेना है और एक चम्मच मिश्री मिलाना है, दोनों को मतलब मिला करके घोल करके आपको पी लेना है। तो इसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। और एक प्रयोग है, जिनको बार बार मतलब चक्कर आता है या तो बार बार सर में दर्द होने लगता है, तो एक मुट्ठी भर मतलब दूब घास लीजिए और उसको देसी गाय के घी में भून करके उसको सुबह में केवल सूर्योदय से पहले, ये ध्यान में रखना है, सूर्योदय होने के बाद में फिर वो काम नहीं करता है, परिणाम इतना अच्छा नहीं आता, लाभ नहीं मिलता है। तो उसको सुबह सुबह में सूर्योदय से पहले इसको सेवन कर ले तो ये बहुत अच्छा फायदा मिलता है। लेकिन इसको पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीना ऐसा सेवन करना होता है तो ये बहुत अच्छा फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह जो गोरख मुंडी होती है, तो गोरख मुंडी का जो उसका जो फूल होता है ना, गोरख मुंडी का आप लोगों को मालूम होगा, उसको भू कदम्ब मतलब उसको भूमि कदम्ब कहा जाता है। कदम्ब पांच प्रकार के होते हैं, तो ये भूमि कदम्ब एक प्रकार का होता है जो गोरख मुंडी होता है। उसके गोरख मुंडी के फूल जो होते हैं उसको आपको क्या करना है, मिट्टी के बर्तन का जो पानी है मतलब मिट्टी के घड़े का पानी, उसके साथ में आपको पूरा निगल जाना है, चबाना नहीं है, डायरेक्ट निगल जाना है। तो एक ही मतलब प्रतिदिन आपको एक एक फूल जो है उसका निगलना है। कितने दिन तक? चालीस दिन तक। मतलब आज से आपने आरंभ किया तो चालीस दिन तक जो है आपको एक एक फूल जो है आपको निगलता रहना है। तो ये हमारे मतलब जो दिमाग का जो दिमाग को वो बहुत अच्छा बल देता है। ठीक उसी तरह जो ब्राह्मी है, शंखपुष्पी है, वच है, फिर जो जटामांसी है, महामानसी है, फिर मुरामांसी है, उड़द का दाल है, ये सब भी हमारे मतलब जो दिमाग को मतलब मस्तिष्क को बल देते हैं, ये ध्यान में रखिए। ठीक उसी तरह जब हमारे मतलब माता बहनों को मतलब प्रदर रोग हो जाता है, तो प्रदर रोग हो जाता है तो फिर उसमें क्या करना चाहिए ना, तंडुल मतलब ayurveda में कहा गया है चावल का धोवन का पानी, तो वो देना चाहिए। नहीं तो फिर मतलब जीरा जो होता है, सफेद जीरा आधा चम्मच, काला जीरा आधा चम्मच, स्याह जीरा आधा चम्मच, मतलब आधा आधा चम्मच हो गया तो डेढ़ चम्मच हो गया। और एक चम्मच जो है उसमें मिश्री मिला करके उसका काढ़ा बनाना है। और जब आधा गिलास बचे तो उसको छान करके उसको हल्का गुनगुना रहे तो उसको पीने के लिए देना है और इसको खाली पेट में देना है दिन में तीन बार, तो भी इसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। नहीं तो फिर जो आंवले का मुरब्बा है, आंवले का मुरब्बी देते हैं, मुरब्बा भी देते हैं, तो भी हमें उसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। नहीं तो फिर जो मतलब गिलोय होता है, गिलोय और दारू हल्दी दोनों का मतलब एक एक चम्मच लीजिए, एक गिलास पानी में उबाल करके उसका रस निकालिए और ये आधा गिलास बचे तो छान लीजिए, उसका रस नहीं निकालना है। दारू हल्दी का चूर्ण आधा चम्मच और गिलोय का चूर्ण आधा चम्मच, दोनों को एक चम्मच हो गया। और एक गिलास पानी में उबाल करके उसका काढ़ा बना करके आधा गिलास बचे तो छान करके उसको पी लेना है। तो इसमें देखेंगे ये बहुत अच्छा फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह ayurveda में एक मतलब वनस्पति है जिसको दूधी घास कहा जाता है, जिसको ayurveda में शास्त्रीय नाम है नागार्जुनी। तो बड़ी दूधी हो या छोटी दूधी, कोई भी दूधी हो, इसमें आपको परिणाम मिलेगा ही मिलेगा। तो जो बड़ी दूधी को तो अधिक मात्रा में प्रचलन किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। तो बड़ी दूधी को मतलब लाना है, उसका पंद्रह ग्राम बीस ग्राम ऐसी मात्रा में उसके लाना है और उसको दही के साथ में उसको पीस लेना है। दही के साथ में पीस करके उसको फिर निचोड़ लीजिए और उसको पी लीजिए। तो ऐसा सूर्योदय से पहले प्रति एक दिन पीना है, दूसरे दिन पीना है, तीसरे दिन, चौथे दिन पीना ही नहीं है, ये ध्यान में रखना है। यदि चौथे दिन आपने पी लिया तो फिर आपका मतलब जो मेंस्ट्रुएशन है वो बंद हो जाएगा, जो मासिक धर्म है वो बंद हो जाएगा। इसके लिए आप दो दिन पी लीजिए, यदि वो दो दिन में यदि बंद हो गया तो तीसरे दिन भी आपको पीने की आवश्यकता नहीं है, ये ध्यान में रखना है। यदि थोड़ा थोड़ा आपका मतलब प्रदर हो जाए, मतलब जा रहा है, तो आप तीसरे दिन पी सकते हैं। नहीं तो फिर क्या होगा आपके फिर मतलब मेंस्ट्रुएशन के लिए, मतलब पीरियड लाने के लिए फिर आपको मतलब औषधि खाना पड़ेगा, ये ध्यान में रखना है। ठीक उसी तरह आजकल जो मतलब होता है कि मतलब हर कोई दुबला पतला ऐसा हो जाते हैं, मतलब शरीर में मांस धातु नहीं है, अस्थि धातु काम नहीं कर रहा है, बलवान नहीं है, शुक्र धातु मतलब ठीक से काम नहीं कर रहा है। तो ऐसे में मतलब क्या करना चाहिए, जो काली कौंच होती है, काली कौंच और सफेद कौंच ऐसे दो प्रकार की आती है। काली कौंच का यदि मतलब बीज मिल जाए तो अति उत्तम है। तो काली कौंच का बीज एक चम्मच जो है आपको गुनगुना दूध में आपको घोल करके मिला करके पीना है, मीठा दूध में। नहीं तो यदि मतलब जो बिदारी कंद जो वनस्पति है, बिदारी कंद, बाराही कंद, ये जो बारह अवतार है, आपने देखा होगा कि धरती माँ तो सबके बोझ लेते हैं, परंतु ऐसा हमने देखा है भागवत पुराण में, अन्य अन्य ग्रंथों में कि भगवान बारह अवतार होकर के धरती माँ को अपने मतलब जिह्वाग्र में, जिह्वा नहीं, उसमें क्या कहा, मतलब दंताग्र, मतलब अपने दोनों मतलब नथुन, नथुना और दोनों दांत, ऐसे बीच में वो धरती माता मतलब ब्रह्मांड ऐसा है, मतलब दशावतार में ऐसा चित्र भी आपको मिल जाएगा गूगल में। तो मैं अच्छे से समझा नहीं पा रहा हूँ वो क्या बोलते हैं उसको, मतलब नथुन और दांत में ऐसे मतलब वो बीच में बड़े बड़ा सुंदर लगता है, मनोहर दृश्य है वो। आप देखेंगे तो मतलब बराह अवतार का दृश्य।
तो जैसे मतलब भगवान बारह क्या करते हैं, पूरे पृथ्वी को, धरती को उठा ले आते हैं। तो इतनी शक्ति बारह में कहाँ से आती है? मतलब ऐसा नहीं कि मतलब भगवान है तो उनके पास इतनी शक्ति है, ऐसा नहीं है। आप देखेंगे मतलब जो स्वर होती है, जंगली सुअर को ही बारह कहा जाता है और दूसरा कुछ है नहीं। तो सुअर, सुअर देखेंगे हम जो मतलब आ, मतलब लोहे के औजार से हमें मिट्टी को खोदने के लिए कितनी शक्ति लगाना पड़ता है, परंतु जो सुअर होते, जो बारह होते, ऐसा वो नथुन से, ऐसा मतलब वो अपने नथुनों से ही मतलब उसको खोदते हुए मतलब वो चले जाते हैं आगे आगे। तो इतनी शक्ति मतलब उनके जबड़ों में, उनके नथुनों में कहाँ से आया? तो इसका अर्थ है वो जो सेवन करते हैं, जो द्रव्यों का सेवन करते हैं, उनमें अधिक मात्रा में शक्ति है। और ये जो मतलब बात आपको बात बता दो रहस्य का, ये जो बाराही कंद है, ये बाराही के लिए मतलब जो बराह होते हैं उनके लिए बड़ा प्रिय होता है, इसके लिए उसका नाम ही बाराही कंद है। और जब भी कभी मतलब हम जंगल में जाते हैं, मैं जब भी जंगलों में जाता हूँ तो बाराही कंद मतलब जैसे ही मतलब देखते हैं तो उसको खोद करके धो करके हम उसको सेवन करते हैं, बड़ा मजा आता है। बाराही कंद, सफेद मुसली, काली मुसली, सतावर, वो सब जंगल में हम खाते रहते हैं, मतलब जंगल में घूमते रहते हैं, खोदते रहते हैं, खाते रहते हैं। तो फिर मतलब उसके दूसरे दिन है ना, मतलब जंगल से पूरा घूमने आते तो हमें तकलीफ होना चाहिए, शरीर में कष्ट होना चाहिए, पीड़ा होनी चाहिए, परंतु वो पीड़ा का अनुभव नहीं होता। उल्टा मतलब और मतलब एनर्जी आती है, शक्ति आती है, ऊर्जा आती है, ऊर्जा मिलती है फिर जंगल में जाने के लिए। तो ये सब मतलब हमें शक्ति मिलती है। तो जो बारह ही कंद मतलब जो वनस्पति है वो सबको सेवन करना चाहिए, जिससे कि आपका मतलब अस्थि, मज्जा, शुक्र, रक्त, रस, मांस, मेद, वो सब मतलब आपका अच्छा होना चाहिए। ठीक उसी तरह जो अश्वगंधा का चूर्ण है, परंतु जो पित्त प्रकृति है उनको अश्वगंधा का चूर्ण नहीं सेवन करना चाहिए, नहीं तो फिर क्या होगा आपका, आपको संग्रहणी रोग हो जाएगा, ये ध्यान में रखिए। तो अश्वगंधा का जो मतलब सेवन करना है, जिनको वात की प्रकृति है या तो कफ प्रकृति है उनके लिए अति उत्तम है, ये ध्यान में रखिए। प्रकृति के अनुसार औषधि सेवन करिए, नहीं तो फिर आपको मतलब उसका दुष्परिणाम मिलेगा, फिर आप बोलेंगे कि ये काम नहीं कर रहा है, ये इसका उल्टा मुझे पार्श्व प्रतिक्रिया मिला, रिएक्शन मिला, ये आपको मतलब बाद में कहना ना पड़े। तो अश्वगंधा का चूर्ण भी यदि मतलब मिश्र के साथ में सेवन करते हैं तो भी हमें बहुत अच्छा परिणाम मिलता है। कोई कोई वैद्यगण क्या करते हैं, अश्वगंधा मतलब पित्त प्रकृति है तो उसमें आंवले का चूर्ण मिला करके सेवन करने के लिए दे देते हैं। फिर भी मतलब आंवले का चूर्ण मिला कर देते हैं तो सबसे पहले दो तीन चार चार दिन, पांच दिन, दस दिन तक, एक सप्ताह तक उसको बहुत अच्छा परिणाम मिलता है। परंतु उसके बाद में उसके शरीर में इतना गर्मी बढ़ जाता है, फिर उसके रातों की नींद हराम हो जाता है, उसको नींद नहीं आती, सुबह में मतलब पतला पतला दस्त होने लगता है, खाना खाने के बाद तुरंत ही मतलब उसको दस्त के लिए दौड़ना पड़ता है, ये दिक्कत होती है। इसके लिए उसमें आप आंवले का चूर्ण या सब मिश्र कुछ भी आप कितना भी प्रयोग करें उसको नहीं देना है, क्योंकि हमारे ऋषि मुनियों ने, आप्तों ने, आचार्यों ने मना किया है कि जो पित्त प्रकृति है उनको अश्वगंधा चूर्ण देना ही नहीं है। ठीक उसी तरह सफेद जो मुसली है, सफेद मुसली, काली मुसली, सेमल मुसली, ये जो मतलब मुसलियां हैं, तो ये इनमें से मतलब कोई भी एक मुसली आप उसका चूर्ण मतलब बना के दे सकते हैं। परंतु सफेद मुसली जब भी मतलब देना है केवल चालीस दिन तक देना है, फिर उसको बंद कर देना है, मतलब फिर उसको छह महीने तक सेवन नहीं करना है, नहीं तो फिर शरीर में इतना गर्मी बढ़ा देगा कि आपको मतलब दिक्कत आने लगेगी। ठीक उसी तरह यदि मक्खन में मिश्री मिला करके यदि सेवन करते हैं तो भी हमारा मतलब जो सातों धातु है उसमें बहुत अच्छा फायदा मिलता है। ठीक उसी तरह जो सेमल का जो मुसली है वो भी बहुत अच्छा हमें फायदा मतलब मिलता है। तो ये सब मतलब जितना मतलब था आ, मतलब घरेलू उपचार में या तो फिर जो आ, मतलब घरेलू उपचार में मतलब जो भी था मतलब बताने के लिए मैंने आप लोगों को बता दिया है। आ, हाँ, और एक मैं बता देता हूँ कि जितने मतलब मैंने सब चूर्ण बनाया बताया है वो सब आधा चम्मच या तो एक चम्मच आपने अपने आयु के अनुसार आप उसको ले सकते हैं। फिर जितने सब मतलब मैंने जो तंडुलोदक या तो फिर मतलब उष्णोदक या तो शीतलोदक मतलब शीतल जल, गर्म पानी, गाय का दूध, गौमूत्र, वो सब मतलब मैंने जहां जहां मात्रा बताया उतने लीजिए, नहीं तो फिर आपको क्या करना है कि एक कप की मात्रा में आपको उसको दे सकते हैं। ठीक उसी तरह जितने सारे वनस्पतियों का जो रस है वो आप उसमें भी मतलब एक कप तक आप उसमें ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपको ये ध्यान में रखना है। तो ये जो मतलब मैंने जो बताने का था वो मैंने बता दिया। अभी तो मैंने केवल रसोई घर से और मतलब जो जड़ी बूटियों से आपके आसपास जड़ी जड़ी बूटियों से जो बताने का था वो मैंने बताया है। आगे मैं आपको बताऊंगा कि हमारे पास कौन से कौन से ऐसे औषधि होना चाहिए जो कि हम उसको बेझिझक मतलब निस्संदेह भाव से हम उसका प्रयोग कर सकते हैं और एक स्वदेशी केंद्र का हम मतलब खोल सकते हैं और हमारा रोजगार को बढ़ावा दे सकते हैं। वो मैं आने वाले सत्र में मतलब अन, आ, कल कल आपको मतलब षष्ठ भाग में मैं उसका मतलब विषय में बताऊंगा, केवल औषधियों के विषय में। उसमें घरेलू उपचार कोई नहीं बताऊंगा, ना ही वनस्पतियों का कुछ नहीं बताऊंगा, केवल औषधियों के विषय में बताऊंगा, जिससे कि आप औषधियों का संग्रह करके एक केंद्र खोल सकते हैं, रोगियों को चिकित्सा भी दे सकते हैं, अपना रोजगार भी बना सकते हैं। तो मैं अपनी व्याख्यान को ऐसे भी तो नौ ऊपर हो गया है, तो मैं अपने व्याख्यान को यहीं पे विराम देता हूँ। आशा करता हूँ आप लोगों को अच्छा लगा होगा, कोई नई दिशा या तो आपकी दशा बदलने में सहायक सिद्ध हो तो मेरा जो मतलब ये श्रम है सो सार्थक हो सकता है। तो अपने व्याख्यान को यहाँ पे बंद करते हुए, विराम देते हुए आप सबको वंदे मातरम कहता हूँ।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद वैद्य जी का आज के सत्र के लिए। काफी ही तथ्यात्मक और रोचक और ज्ञान से भरा व्याख्यान वैद्य जी के जरिए हम सभी को सुनने को मिला। इसमें सोचिए कि ऐसी ऐसी कितनी सारी वनस्पति और औषधियां बिखरे पड़े हैं हमारे घरों में, हमारे आसपास में, जो परमात्मा ने भरपूर इस धरती माता को दिया है। तो उसी वनस्पतियों को और उसी औषधियों को, उनकी गुणवत्ता को समझ करके, उनके गुण धर्मों को समझ करके हम अगर यदि प्रयोग करें तो रोग जैसी जो चीजें हैं वो हमारे जीवन में नहीं आएगा, हम स्वस्थ रहेंगे। जो कि वैद्य जी का भी अंतिम में हमें बहुत अच्छी एक बातें लगी। जब वैद्य जी कभी जंगलों में घूमने जाते हैं तो जो वनस्पतियां हैं, जो औषधियां हैं, उनको खाते हैं, तो सोचिए कि ऐसी परंपराएं और ऐसी जो पद्धति थी हमारे जीवन से दूर होता जा रहा है। आज हम दवाइयों के लिए केवल एक किसी शॉप में, किसी मेडिकल स्टोर में, किसी एक दवा खाने में हमें जाना पड़ता है। हमारा दवा खाना तो पूरा ये पृथ्वी ही है, ये पूरी सृष्टि ही है। तो इस दवा खाना पे हम क्यों नहीं ध्यान देते हैं, जिस दवा खाने में जिसका कोई शुल्क नहीं है, उस दवाओं का जो परमात्मा ने हमें निःशुल्क दिया है, ये जो पूरा पृथ्वी जो हमारा मेडिकल स्टोर है, जो दवा खाना है, उस पे हम क्यों नहीं देते, उनके दवाओं को हम क्यों नहीं ढूंढते। तो आशा है कि हमें इन सारी चीजों को समझना होगा और प्रकृति में बिखरे जो औषधियां हैं उनको, उनका हमें समझना भी है और उनका संरक्षण भी करना, उनका उपयोगिता भी सीखनी है। तो आज के सत्र के लिए वैद्य जी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी श्रोतागण का भी बहुत बहुत धन्यवाद, इतने समय तक वैद्य जी को सुना और अपना समय दिया इस प्लेटफॉर्म पे, इसके लिए आप सभी का भी धन्यवाद। तो वैद्य जी का समय हो रहा है तो हम सभी सत्र का समापन करते हैं शांति पाठ के साथ। <clears throat> ॐ द्यौः शान्तिरन्तरिक्षं शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवाः शान्तिर्ब्रह्म शान्तिः सर्वं शान्तिः शान्तिरेव शान्तिः सामा शान्तिरेधि। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। आप सभी को नमस्ते। वैद्य जी का बहुत बहुत धन्यवाद आज के सत्र के लिए। वंदे मातरम। नमस्ते।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। वंदे मातरम। भगवान धन्वंतरि जी आप सबको सद्बुद्धि दे, स्वस्थ समृद्ध निरोगी रखे। इतना कहते हुए मैं अपनी आपको आप सबसे आज विदा लेता हूँ। कल फिर मतलब आप सबसे आलोचना करेंगे। वंदे मातरम, शुभ रात्रि, जय जगन्नाथ।